जय हिंद दोस्तों, आज आप लोगों के समकक्ष एक ऐसा मुद्दा लेके आया हूं जिस मुद्दे के बारे में बात करना आज के समय में शायद बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि पिछले कई सालों से ये चीज़ चली आ रही है लेकिन इसके बारे में कोई भी बात नहीं करता है। क्योंकि हमारा जो समाज है, जो हिंदू समाज है, जो सनातन धर्म को फॉलो करने वाले लोग हैं, वो बहुत ही ज़्यादा इंटॉलरेंट होते हैं। मतलब इनमें टॉलरेंट करने की क्षमता नहीं होती, इसलिए ये लोग कुछ बोलते नहीं हैं। लेकिन क्या है, हमें मार कटाई करना तो आता नहीं है, ना ही मतलब आप समझ रहे होंगे मैं किस तरह की बातें कर रहा हूँ, तो ये सब चीज़ें हमें करना आता नहीं है। तो इसीलिए हम लोग सिर्फ बात करके अपनी बात को रखना पसंद करते हैं कि आपको समझ में आ जाए तो अच्छी बात है, लेकिन क्या है कि जानवरों को समझाया नहीं जा सकता। तो बात कुछ यूँ है कि पिछले कई सालों से कैलेंडर में अगर आपको ये देखना हो कि भाई अब कौन सा त्यौहार आने वाला है, तो आपको कैलेंडर देखने की आज की डेट में ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस उठा के सोशल मीडिया देख लीजिए। अगर देवी जी के बारे में बात की जा रही है तो समझ लीजिए कि भैया Navratra आने वाला है। अगर दूध के बारे में बात की जा रही है कि भैया दूध गरीबों को मिलना चाहिए, तो समझ जाइए कि महाशिवरात्रि आ रही है। अगर पॉल्यूशन की बात होने लगे कि भैया पॉल्यूशन होता है और पटाखे नहीं फोड़ने चाहिए, तो समझ लीजिए दीपावली आ रही है। लोगों को सिगरेट से दिक्कत नहीं होती, बाय the way मैं बता दूँ। अगर पानी के बारे में बात की जा रही है कि भैया पानी बचाना है और ये करना है और वो करना है, तो समझ जाइए कि भैया होली आ रही है। और आजकल तो एक नई चीज़ शुरू हो गई है, अगर कोई चमड़े की बात करने लगे कि भैया गाय के चमड़े को बचाना है, तो समझ लीजिए राखी आने वाली है। अब इसके पहले कि आप अपने गुस्से का ठीकरा मेरे सर पर फोड़ें, एक एक करके सिलसिलेवार तरीके से आपको मैं सारी चीज़ें बताना शुरू करता हूँ। एक Twitter पर हैशटैग कल ट्रेंड कर रहा था जिसका कि नाम था अरेस्ट दीपिका राजावत। अब ये अरेस्ट दीपिका राजावत ट्रेंड करने की क्या वजह थी? वजह ये थी कि इन्होंने एक बहुत ही डेरोगेटरी ट्वीट किया था Navratra को लेकर, जिसमें उन्होंने लिखा था विडंबना, और उसमें उन्होंने एक तस्वीर पोस्ट करी थी जो इस वक्त आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसका मतलब ये था कि जो भारतीय हैं वो लोग साल भर तो और महिलाओं के साथ ये सब गलत काम करते हैं और नौ दिन उसी महिला को पूछते हैं, और उसके ऊपर लिखा था उन्होंने विडंबना। खैर, उन्होंने अपने जो उनके मन की बात थी उन्होंने कह दी, लेकिन जब दीपिका राजावत की थोड़ी सी हिस्ट्री आप देखेंगे तो ये फेम में आई थी जब इन्होंने कठुआ में जो कांड हुआ था उस बच्ची के तरफ से इन्होंने केस लड़ने का फैसला किया था। हालांकि जब पीड़ित परिवार ने ये देखा कि ये कई सारे समय तक मतलब जो पेशियां हुई उस पर मौजूद ही नहीं रही, तो उसके बाद उनको हटा दिया गया और फिर दूसरे वकील को कर लिया गया। शायद इनकी सिर्फ ज़रूरत इतनी थी कि उस केस के थ्रू इनका थोड़ा नाम हो जाए, इसके अलावा इनकी कुछ सोच थी नहीं। खैर, इसी तरीके से चीज़ आगे बढ़ी, लेकिन आपको ये चीज़ एक समझनी यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि इस तरह की मानसिकता वाले लोग अपने आप को सेक्युलर बता के आखिर प्रूव क्या करना चाहते हैं। सेक्युलरिज्म से मुझे कोई दिक्कत नहीं है भाई, अगर आप लोग सब साथ में मिलके आगे बढ़ना चाहते हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि अगर आप साथ में मिलके आगे बढ़ोगे तो आप बहुत आगे तक जा पाओगे, ये बात तय है। लेकिन क्योंकि आज के समय में सेक्युलरिज्म का चोला ओढ़ के बहुत तरह की गंध फैलाई जाती है, सबसे बड़ी समस्या उस बात से है। मेरी समस्या इस बात से नहीं है कि आप दूसरे धर्म के बारे में क्या सोचते हो क्या नहीं सोचते हो, मेरी समस्या इस बात से है कि आप मेरे धर्म को लेकर क्या बात करना चाहते हो। जैसे कि इन्हीं मोहतरमा की एक बात कर लें तो जब ईद आती है तो ये ट्वीट करती हैं कि इसकी मिठास देखिए, और जब Navratra आती है तो ये बलात्कार की बात करती हैं। इन्हीं लोगों को जब रक्षाबंधन आती है तो पेटा को पेटा की हम बात करते हैं। जब रक्षाबंधन आती है तब इनका जो पेटा है, जो जानवरों को बचाने का एक संगठन है, इन्होंने पोस्टर्स लगवा दिए कि भैया इस राखी को चमड़ा फ्री बनाओ। अब मुझको एक जो चीज़ है समझ में वो ये नहीं आती कि भाई ऐसा कौन सा पॉइंट रहता है राखी पे जब हम लोग गाय के चमड़े का उपयोग करते हैं। मेरे हाथ में आज भी ये राखियाँ बंधी हुई हैं, आप लोग देख सकते हो। इस मुझे नहीं लगता इस राखी में कहीं से कहीं तक चमड़े का उपयोग है। जब ये तुल उस चीज़ में बढ़ गया, बहुत ज़्यादा इस बात ने विवाद कर दिया, तो इन लोगों ने सफाई दी कि भाई हम लोग तो ये कहना चाह रहे थे कि जो गाय के दूध से जो मिठाइयाँ बनती हैं उससे उनका शोषण होता है, तो हम उस चीज़ को रोकने की बात कर रहे हैं। तो मुझको एक चीज़ बताइए कि क्या ये सब चीज़ें साल भर नहीं होती, सिर्फ इस एक ही दिन होती हैं? और फिर सबसे बड़ी बात, मुद्दा वही आ गया कि जो फिर आपने चमड़ा जो वहाँ लिखा, उस चमड़े को वहाँ लिखने की क्या आवश्यकता थी। खैर इसकी भी हम कोई बात, मतलब इसमें हम लोग कुछ भी ज़्यादा ऐसी बात नहीं कर सकते कि लॉजिकल हो, क्योंकि चीज़ अपने आप में लॉजिकल है ही नहीं। एक और महिला है जिनका नाम है सुष्मिता सिन्हा, इन्होंने अभी हरतालिका तीज जब गई थी, इसके इस समय इन्होंने हरतालिका तीज की जो कथा होती है उसकी किताब के साथ फ़ोटो ट्वीट करते हुए लिखा था कि इसको तो मैं टॉयलेट पेपर की तरह भी यूज़ ना करूँ। तो घूम फिर के आप एक चीज़ देखिए कि इस तरह से हिंदुओं के त्योहारों को ही क्यों टारगेट किया जाता है, और जब दूसरे किसी धर्म के त्यौहार आते हैं तो कौन सा सेक्युलरिज्म का चोला ओढ़ लिया जाता है, मुझे ये समझ में नहीं आता। क्या है कि जब आप किसी को बार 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 परेशान करते हैं और उस तरफ से जवाब नहीं आता है तो आप अपने आप को समझने लगते हैं शेर, और आपको लगता है कि भाई हम तो कुछ भी बोल देंगे, कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं। और वैसा ही कुछ यहाँ भी होता हुआ मुझे दिखा, और इसीलिए ये सब चीज़ें दिन पर दिन बढ़ती जा रही हैं। जैसे कि करवा चौथ के जब व्रत की हम लोग बात करते हैं, बहुत मान्यताओं से भरा ये त्यौहार होता है जिसके महिलाएं जो है अपने पति की लंबी उम्र के लिए उपवास रखती हैं। अब ये चीज़ वो महिला अपनी इच्छा से करती है, लेकिन यही सेक्युलर गैंग जो कि पढ़े लिखे लोगों की एक जमात है पूरी की पूरी, ये लोग उस त्यौहार को ये बोलते हैं कि भैया ये महिलाओं के उत्पीड़न को दिखाता है, उनसे ज़बरदस्ती ये सब कराया जाता है। इस तरह की बातें उठ के हमारे सामने आने लगती हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी समझने वाली बात यह है कि नेहा धूपिया सरी के लोग जो कि एक लड़की के पांच बॉयफ्रेंड रखने पे ये कहते हैं कि इट्स हर चॉइस, वो ऐसे समय पे क्यों नहीं कहते हैं कि करवा चौथ का व्रत रखना इट्स हर चॉइस। ऐसे समय पे ये लोग सामने नहीं आते हैं क्योंकि इसमें इनको अपनी कुछ सही रोटी सिकती हुई दिखती नहीं है ना। प्लस जिस तरफ से ये बोलने जाने की सोच रहे होते हैं वहाँ पे इनको लगता है कि भैया हमें गलत सिद्ध कर दिया जाएगा, तो ऐसे समय में ये लोग कोई भी उठ के सामने नहीं आते। और थोड़ा सा आगे बढ़े तो जो हमारा पूरा का पूरा कैलेंडर है वो कई सारे त्योहारों से भरा हुआ है, जैसा कि मैंने आपको कहा भाई हमारे हिंदू धर्म में त्यौहार मनाने की प्रथा इसीलिए है कि भाई आपस में मिल के रहते हैं, अलग अलग त्योहारों पर एक दूसरे से मिलते हैं, प्रेम भाव बना रहता है, बड़ा मज़ा आता है। तो होली आती है तो पानी वाले ऐड आने लगते हैं कि भैया पानी बचाना है, किसान सूखे सूखे के कारण किसान आत्महत्या कर रहे हैं, लोगों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है, लोग दो दो किलोमीटर दूर जाते हैं, इस तरह के ऐड आने लगते हैं। और आपके मन में एक विचार आता है कि भाई हमें पानी बचाना चाहिए। पर आप ज़रा ये सोचिए कि आपके खुद के घर में भी कितने नल लीक कर रहे हैं, कि आप लोगों ने कभी इस तरफ गौर किया?
एक बार ज़रा गौर करके देखिएगा। दूसरा त्यौहार आता है Navratra, जो कि हम अभी भी देख रहे हैं। Navratra को आजकल किस तरीके से महिलाओं के साथ होने वाले घिनौने कृत्यों से जोड़ के देखा जाता है, उस बारे में ही बात की जाती है। हालांकि जब ईद आती है तब कितने बकरे कटते हैं उस बारे में कोई बात नहीं करता, कितना खून बहता है उसके बारे में कोई बात नहीं करता, वहाँ जीव हत्या की तरफ कोई ध्यान नहीं देता। लेकिन जब Navratra आती है तो उसको महिलाओं के खिलाफ होने वाले हर एक जुर्म से जोड़ के देखा जाने लगता है। और पता नहीं अपने आप को किस तरह का ये लोग आर्ट लवर बताते हैं कि भाई हम तो ये आर्ट दिखा रहे हैं, आर्ट के प्रति, आर्ट के तरीके से हम लोग अपना गुस्सा दिखा रहे हैं, जबकि होता पूरी की पूरी कुछ और बात है। इसके थोड़ा सा और आगे चलें, रक्षाबंधन का मैंने आपको बताया कि इस बार पीटा ने क्या किया था। दशहरा, दशहरा में आजकल एक नया प्रोपेगेंडा आ गया। दशहरा में ये लोग, भाई हमारे लिए दशहरे की क्या मान्यता है कि बुराई पे अच्छाई की जीत हुई थी और भगवान राम ने रावण का वध किया था। अब यहाँ पे भैया नया एजेंडा ये आ गया है कि उत्तर रामायण में जो कि दिखाया जाता है कि किस तरीके से सीता जी ने त्याग कर दिया था, धरती में समा गई थी, वो सब चीज़ें बताई जाती हैं। तो उसके बाद सब राम भगवान को आ, उनके नाम को ख़राब करने की आजकल कोशिश जारी हो गई। वैसे इतने तो अच्छे लोग हैं कि भगवान राम के नाम का ये बाल भी बांका नहीं कर सकते, लेकिन इन्हीं लोगों को ये चीज़ समझनी होगी कि उत्तर रामायण जो है वो वाल्मीकि की रामायण का हिस्सा नहीं है। ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी और आप लोगों को समझने में थोड़ा सा समय लगेगा, लेकिन आपको ये चीज़ ज़रूर समझनी चाहिए कि भाई उत्तर रामायण का उत्पत्ति कहाँ से हुई है, क्योंकि उत्तर रामायण में लिखी हुई सारी बातें जो हैं वो मेन रामायण में जो लिखी हुई बातें हैं उनसे बहुत हद तक मेल नहीं खाती हैं। प्लस जो विचारधारा उत्तर रामायण में दिखाई गई है वो कहीं से कहीं तक भी मेन रामायण से मेल भी नहीं खाती है। भाई जो राम भगवान और जो सीता मैया एक दूसरे के बिना रह नहीं सकते थे, उनको इस तरीके से आप कैसे दिखा सकते हैं, पता नहीं। खैर ये सब चीज़ें हिस्ट्री के ऊपर हैं, इसके बारे में टिप्पणी नहीं करेंगे, पर फिर भी दशहरा पे राम भगवान को गलत दिखा के रावण को सही दिखाना कि भाई रावण ने तो सीता मैया को छुआ भी नहीं था, ये गलत है। आपको ये चीज़ समझनी होगी कि रावण को श्राप मिला था कि जब तक तुमको एक नारी का कंसेंट नहीं मिल जाता है उसको टच करने का, तब तक तुम उसे टच नहीं करते कर सकते, वरना तुम मर जाओगे। रावण इसीलिए उनको टच नहीं कर सकता था। अधूरी जानकारी इसलिए कहते हैं कि हमेशा खतरनाक होती है। ऐसी जब रामनवमी आती है या महाशिवरात्रि आती है तो दूध के लिए बताने लगते हैं कि भैया दूध हम लोगों को कुपोषित बच्चों को पिलाना चाहिए, ऐसे बर्बाद नहीं करना चाहिए। वहीं जब भंडारे होते हैं अलग अलग जगह पे, तब ये लोग कुछ भी नहीं कहते। तब ये कोई नहीं कहता कि अरे देखो भंडारे में इतने भूखे लोगों को खाना खिलाया जाता है या इस आश्रम में ये खिला, ये सब बातें कुछ नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ गलत बात है। खैर ठीक है, क्या कर सकते हैं। ऐसे ही प्रियंका चोपड़ा सारी के एक्टर जो कि दीपावली पे तो ये कहते हैं कि भैया बहुत पॉल्यूशन होता है, पर अपने पति के साथ सिगरेट के छल्ले उड़ाते हुए दिखती हैं। मतलब हिपोक्रेसी ये नहीं तो और क्या है। और फिर दीपा क्रिसमस और न्यू ईयर पे यही लोग पूरी दुनिया में होने वाली आतिशबाजी के मज़े लेते हैं कि अरे वाह क्या आतिशबाजी थी वहाँ पे, अरे वाह क्या मज़ा आया था। भैया तुम मतलब यार हद होती है, एक तरफ बैठो ना यार, हर तरफ क्यों ऐसे भागना। खैर समझ में ये चीज़ें नहीं आती, क्योंकि ये सब चीज़ें समझने के लिए आपको इन लोगों के हद तक जाना पड़ेगा, और वो हद मेरे को ऐसा लगता है कि हम लोगों के लिए अचीव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। उम्मीद करता हूँ जो चीज़ मैं आपको समझाना चाहता था आप समझ गए होंगे और इस हिपोक्रेसी से आप अपने आप को दूर रख पाएंगे और त्योहारों को उसी हर्षोल्लास के साथ मना पाएंगे। मुझे ना कोई दिक्कत ईद से है, ना मुझे कोई दिक्कत क्रिसमस से है। मुझे दिक्कत से इस बात, सिर्फ इस बात से है कि भाई जो मेरा त्यौहार है उसके ऊपर आप उंगली मत उठाइए ना, हमें भी शांति से रहने दीजिए। हम आपको भी, हम तो आपको वैसे भी कुछ नहीं करते, हम लोग कुछ बोलते ही तो नहीं है, समस्या तो सबसे बड़ी यही है। तो उम्मीद करता हूँ जो चीज़ मैं आपको समझाना चाहता था आप समझ गए होंगे। और ये सारी चीज़ें ऐसा नहीं है कि आपको परेशान परेशान करेंगी, ज़रूरी नहीं है कि बातें आपको परेशान करें, लेकिन आने वाले समय में जो हमारी युवा पीढ़ी है उसको ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करेंगी, समस्या वहाँ आएगी। क्योंकि जब युवा पीढ़ी आपसे सवाल करना शुरू करेगी और आप उनको तरीके से जवाब दे नहीं पाएंगे कि भाई सामने वाले ने आखिरी झूठ क्यों फैलाया है, तब समस्या खड़ी होगी। इसीलिए आपको ये बात समझनी ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको आने वाली जनरेशन के लिए अभी के माहौल को सही करना पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ मेरी बात आप समझ गए होंगे। मेरी वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।